हम आज फिर से झटपट से बनने वाली एक tiffinrecipe लेकर आए हैं। आप चाहें तो इसे ब्रेकफास्ट में भी बना सकते हैं। अगर आप एग खाते हैं या फिर बच्चे के स्कूल में एग अलाउ हैं तो पहले स्कूल से कंफर्म कर लें, तभी टिफ़िन में रखें। तो यहाँ पर मैंने तीन अंडे ले लिए हैं। करना कुछ भी नहीं है, बस इनको फोड़ो, नमक डालो और अगर बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप red chilli स्किप भी कर सकते हैं। नमक और मिर्च डालकर इस तरीके से इसको बीट कर लें। तो जी, ये हमारा एग बैटर तो तैयार हो गया। यहाँ पर भी मैंने ब्राउन bread का ही इस्तेमाल किया है। आपके पास जो भी अवेलेबल हो आप उसी से बना सकते हैं। इस तरीके से कोई से भी शेप में कट कर लें। मैंने यहाँ पर रेक्टेंगुलर और ट्रायंगुलर शेप में कट किया है। तो आप चाहें तो और भी छोटे पीसेस में इनको कट कर सकते हैं। और अब मैंने यहाँ पर बैटर लिया है और उसमें bread को छोड़ देंगे, डिप कर देंगे। एक सेकंड के लिए उसमें रहने दें ताकि ये एग को अच्छे से एब्जॉर्ब कर ले। तो बस इधर मैंने गैस पे तवा गरम करके उस पर देसी घी डाला है और ये डिप की हुई bread को, एग bread को हम इस पर प्लेस कर देंगे। तो आओ आज हम frenchtoast बना रहे हैं जो कि पाँच मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। ज़्यादा समय नहीं लगता है, बस आपके पास सामान पूरा होना चाहिए। आप रात को ही सोच लिया करें कि सुबह मुझे बच्चे को क्या देना है और शाम को ही सामान का अरेंजमेंट करके रखें तो काम आसान हो जाएंगे। तो इस तरीके से बाकी bread को भी बना लीजिए। तो कुछ एग को मैंने इस तरीके से भी डाल दिया है और बस दोनों तरफ से पलट दें और अच्छे से इनको लो फ्लेम पर ही सेकें आप। हमें इसको शैलो फ्राई ही करना है। तो eggrecipes बहुत जल्दी बन जाती हैं। केचप के साथ मैंने सर्व किया है। आप टिफ़िन बॉक्स में रख रहे हैं तो साथ में टोमेटो केचप का सैशे ज़रूर रखें।